Welcome to the online class students. आज हम पढ़ने वाले हैं हमारे क्लास थ्री का जो पर्यावरण है उसका चैप्टर हमारी पृथ्वी हमारा घर, आर अर्थ आर होम. तो स्टूडेंट्स हम शुरू करते हैं यहाँ कठिन शब्दार्थ से, जिससे आप जो चैप्टर है और अच्छे से समझ पाएंगे। महासागर का मतलब क्या होता है? पृथ्वी की जगह पर जो विशाल जल संग्रह है उसे हम महासागर बोलते हैं। पठार का मतलब होता है ऐसा क्षेत्र जो कि ढलवा होता है और ऊपर से चपटा होता है। नेक्स्ट हम देखेंगे महाद्वीप। पृथ्वी पृथ्वी पर जो विशाल स्थल पिंड है, बड़े बड़े द्वीप हैं, उन्हें महाद्वीप बोलते हैं। ग्लोब होता है पृथ्वी का छोटा प्रतिरूप। जो पृथ्वी का छोटा प्रतिरूप होता है वह हमें अगर पृथ्वी पढ़नी है तो हम उसके लिए ग्लोब का इस्तेमाल करते हैं। हम आ जाते हैं हमारे पाठ पे। हमारे पास क्या है आगे? आप जानते हैं कि पृथ्वी आकार में गोल है, यह एक तरह की गेंद होती है। हमने क्या देखा है? पृथ्वी गोल होती है। आपने सामने के चित्र को देखो, ये क्या है? यह एक ग्लोब है। हमने क्या बोला, यहाँ पे पृथ्वी के चित्र की बात कर रहे हैं हम, कैसा दिखता है? वो गोल है। यह एक ग्लोब है। वास्तव में ग्लोब पृथ्वी का छोटा प्रतिरूप होता है। ग्लोब क्या होता है? वास्तव में ग्लोब होता है पृथ्वी का छोटा प्रतिरूप। ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं पृथ्वी का ये प्रतिरूप मनुष्य द्वारा बनाया हुआ प्रतिरूप है। अब जैसे पढ़ाई पढ़ने की वजह से और बहुत सारी ऐसी वजहों से हमें पृथ्वी को जो है अलग अलग भागों को एक साथ देखना था, तो यहाँ पे हम ग्लोब देख रहे हैं, ये जो बनाया गया है ये मानव ने बनाया है। अब हम यहाँ देख रहे हैं ये किस लिए बनाया गया था? रिसर्च के वजह से बनाया गया था ताकि हम पृथ्वी को पढ़ पाए। तो ये मानव द्वारा बनाया गया एक पृथ्वी का छोटा सा प्रतिरूप है। यह पृथ्वी का आकार प्रकार समझने में हमारी सहायता करता है। ये किस लिए बनाया गया था? पृथ्वी का आकार और प्रकार समझने के लिए बनाया गया था। ये ग्लोब का कार्य है। अब हम नेक्स्ट देखते हैं। अब सावधानी से ग्लोब को देखो, अपने वास्तव में ग्लोब के प्रतिरूप घुमा रहे हैं। आप वास्तव में ग्लोब का प्रतिरूप घुमा रहे हैं। यहाँ पे ग्लोब जो है हमने क्या देखा, छोटा रूप होता है पृथ्वी का। यदि आपने ग्लोब को देखा होगा तो ये समझ रहे होंगे कि इसका काफी सारा हिस्सा नीले रंग का होता है। हमने देखा है जो ग्लोब का काफी सारा हिस्सा है वो नीला और फिर बाकी जो है वो हरा रंग का होता है। तो हम ये जानते हैं उसका मतलब क्या होता है। नीला रंग पृथ्वी पर जल का भाग दर्शाता है, जिससे कि हमें क्या पता चलता है, हमने क्या देखा ग्लोब पे अधिकतर भाग कौन सा है, नीला। तो नीला रंग जो है पृथ्वी के पृथ्वी पर जल के भाग को दर्शाता है। अब हम देखते हैं यह पृथ्वी की पूरी तरह से इकहत्तर प्रतिशत जो है वो भाग बनाता है। ग्लोब पे हम देख रहे हैं जो इकहत्तर प्रतिशत है वो रंग किसका है, वो कैसा रंग है, वो नीला रंग, यानी कि इतना जल है वो ये बता रहा है। शेष शेष सतह पर जमीन का पिंड है और बाकी की जो जगह बचती है वहां पर पे क्या है, जमीन है, लैंड है। ठीक है, तो हमने क्या देखा ग्लोब पे हमें जो नीले रंग में जो जगह दिखती है वो किसके लिए, क्या दर्शाती है? वो दर्शाती है जल का भाग। और जो हरी वाली होती है वो दर्शाती है ज़मीन का भाग। अब हम देखते हैं यहाँ पे, हम ग्लोब के जो चीज़ें हैं, भाग है, उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं महाद्वीप के बारे में। किसके बारे में बात कर रहे हैं हम? महाद्वीप के बारे में। विशाल थल भाग महाद्वीप कहलाते हैं। विशाल थल भाग महाद्वीप कहलाते हैं। पृथ्वी पर सात महाद्वीप है। पृथ्वी पर कितने महाद्वीप है? सात महाद्वीप है। बड़े बड़े आइलैंड्स जिन्हें बोल सकते हैं। उनके नाम कैसे हैं? हम यहाँ उनके नाम पढ़ रहे हैं। जो सात महाद्वीप हैं, उनके नाम है एशिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, यूरोप, अंटार्कटिका और ऑस्ट्रेलिया। यहाँ पे हम देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पे है उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका। उसके बाद यहाँ अफ्रीका, यूरोप, एशिया और लास्ट हमारे पास बचता है अंटार्कटिका और ऑस्ट्रेलिया। वहाँ ऑस्ट्रेलिया और यहाँ अंटार्कटिका। तो ये हम देख रहे हैं हमारे जो सात बड़े बड़े महाद्वीप हैं, वो क्या होते हैं? विशाल थल को हम क्या बोलते हैं? महाद्वीप। तो हमारे पृथ्वी पे सात महाद्वीप है, उनके नाम हमने यहाँ देखे, हम एक बार वापस से देख लेंगे। एशिया है, अफ्रीका है, उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, यूरोप, अंटार्कटिका और ऑस्ट्रेलिया, ये सात महाद्वीप हैं। अगला हम देखते हैं एशिया इन सब में सबसे बड़ा महाद्वीप है। सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? एशिया है। फिर हम दूसरी ओर ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया सबसे छोटा है। सबसे बड़ा हो गया एशिया और सबसे छोटा हो गया हमारा ऑस्ट्रेलिया। हमारी जो मातृभूमि है भारत, वह एशिया महाद्वीप में आती है। भारत किधर आती है? एशिया महाद्वीप में आती है। और एशिया क्या है? सबसे बड़ा महाद्वीप है। ओके स्टूडेंट्स, हम आगे देखते हैं हमने किस बारे में पढ़ा अभी। अभी हमने पढ़ा महाद्वीपों के बारे में। ये सात हैं और एशिया जो है वह सबसे बड़ा है, जिसमें जहां हम रहते हैं भारत वह उसमें आता है। और वहीं दूसरी ओर सबसे छोटा कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया है। अब हम नेक्स्ट देखते हैं हमारे पास है महासागर। किसके बारे में पढ़ेंगे अब हम? महासागर के बड़े बारे में पढ़ेंगे। महासागर विशाल जल भाग है। अभी हमने थल भाग यानी कि धरती जमीन का भाग जो देखा, बड़े बड़े जमीन का, वह देखा। अब हम पढ़ेंगे महासागर विशाल जल भाग है। मुख्यतः पांच महासागर है। कितने महासागर है? पांच है। उनके हम नाम देखेंगे, उससे पहले हम वापस रिवाइज कर लेते हैं। महाद्वीप कितने हैं? सात। और महासागर कितने हैं? पांच। तो हम अब उनके यहाँ पे नाम देख लेते हैं। प्रशांत महासागर है सबसे पहला हमारे पास, फिर है हमारे पास अटलांटिक महासागर, इसके बाद हम देखते हैं हमारे पास है हिंद महासागर, फिर है आर्कटिक महासागर और फिर है अंटार्कटिक महासागर। क्या देखा था हमने स्टूडेंट्स? महासागर विशाल जल भाग है जो कितने हैं? पांच हैं। मुख्यतः कितने हैं? पांच महासागर है हमारे पास, जिनके नाम क्या क्या है? प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर, आर्कटिक महासागर और अंटार्कटिक महासागर। ठीक है, अब हम देखते हैं प्रशांत महासागर सबसे बड़ा है। हमें यहाँ बता रहे हैं कि जो प्रशांत महासागर है, इन सब पाँचों में से सबसे बड़ा महासागर है। वहीं आर्कटिक महासागर जो है, आर्कटिक महासागर जो है वो सबसे छोटा वाला महासागर है। अब हम देखते हैं सबसे छोटा, जानते हैं कि पृथ्वी की सतह हर जगह समतल नहीं है, कुछ स्थानों पर पर्वत है और कुछ स्थानों पर मैदान है। यहाँ बोल रहे हैं कि जो जितनी भी धरती है, जितना भी लैंड है वो एक जैसा नहीं है, कहीं पर पर्वत है ऊँचे ऊँचे और कहीं पर तो खाली मैदान है। ठीक है, अब हम यहाँ देखते हैं पृथ्वी की सतह पर कई स्थानों पर नदियां, झीलें, तालाब और ये सब घाट आदि और पठार आदि हैं। पृथ्वी की सतह पर लक्षण पृथ्वी के भौतिक लक्षण हैं। हम इनके ऊंचाइयों को समुद्र के तल से नापते हैं। हम क्या बात कर रहे हैं यहाँ पे, हमने देखा था जो हम बात कर रहे हैं धरती के बारे में कि वह हर जगह से एक समान नहीं है, कुछ स्थान जो है पर्वत है और बाकी सारे जो है मैदान है। फिर हमने देखा था पृथ्वी पर कई जैसी नदी, झील, घाट और ऐसे बहुत सारी जगह आदि हैं। पृथ्वी की सतह के जो लक्षण है वो पृथ्वी के भौतिक लक्षण हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, अब हम क्या करते हैं, हम इनके जो ऊंचाइयों का ऊंचाइयों को समुद्र के तल से नापते हैं, वाटर लेवल, सी लेवल से नापते हैं। तो हमने पढ़ा था अभी तक महाद्वीप और महासागर के बारे में। हमने देखा था महाद्वीप कितने हैं, हमने देखा था जो महाद्वीप है वो हमारे पास सात है, जिसमें सबसे बड़ा महाद्वीप है एशिया महाद्वीप और सबसे छोटा है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। इसके बाद हम बात कर रहे थे महासागर के बारे में। हमने यहाँ देखा हमारे पास कितने महासागर हैं, हमारे पास पांच महासागर है, जिसमें सबसे बड़ा महासागर हो गया हमारा प्रशांत महासागर और सबसे छोटा कौन सा हो गया, आर्कटिक महासागर हो गया। इसके बाद हम यहाँ देखने वाले हैं हमारे जो पर्वत है उनके बारे में। पर्वत क्या होते हैं? पर्वत होते हैं जमीन के सबसे ऊंचे भाग। हम कई बार देखते हैं, हम बात करते हैं पर्वत की, छोटे छोटे पहाड़ों की, उनको हम बोलते हैं पर्वत। वह क्या होते हैं? जमीन से ऊपर उठे हुए जो भाग होते हैं, जो है जमीन का सबसे ऊंचा भाग जिसे हम बोलते हैं, वह होते हैं पर्वत। पर्वत अक्सर श्रृंखला में पाए जाते हैं। कभी भी आप ज्यादा ज्यादातर आप एक पर्वत दो पर्वत नहीं देखेंगे, उनकी पूरी श्रृंखला होगी, चेन होगी पूरी। हम पर्वत अक्सर श्रृंखला में पाए जाते हैं। ऊंचे पर्वत बर्फ से घिरे रहते हैं। जो काफी ऊंचे पर्वत होते हैं वो किससे घिरे रहते हैं? वो बर्फ से घिरे रहते हैं, वहां का तापमान काफी कम होता है। माउंट एवरेस्ट पृथ्वी का सबसे ऊंचा पर्वत है। माउंट एवरेस्ट क्या है? पृथ्वी का सबसे ऊंचा पर्वत है। छोटे पर्वत पहाड़ियां कहलाते हैं। अब पर्वत कौन से होते हैं? जो काफी ऊंचे होते हैं, जो धरती का, जो जमीन का सबसे ऊंचा भाग है, उन्हें हम पर्वत बोलते हैं।
पर्वत अक्सर कैसे पाए जाते हैं स्टूडेंट्स? पर्वत अक्सर जो है श्रृंखला में पाए जाते हैं, जो ऊँचे ऊँचे पहाड़ियाँ होती है वो श्रृंखला में पाई जाती है। ऊँचे पर्वत बर्फ़ से ढके रहते हैं। इसके बाद हमने जाना था जो माउंट एवरेस्ट है वो पृथ्वी का सबसे ऊँचा पर्वत है। क्या है? पृथ्वी का सबसे ऊँचा पर्वत है। छोटे पर्वत जो होते हैं, जो छोटे छोटे होते हैं, ज़्यादा ऊँचे नहीं होते हैं, उन्हें हम क्या बोलेंगे? उन्हें हम पहाड़ियाँ बोलते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो हम यहाँ नेक्स्ट आ जाते हैं, हमारे पास जो है मैदान है, उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है हमको मैदान क्या होता है, पृथ्वी की समतल एवं सपाट सतह। ठीक है, अब मैदान क्या होता है, पृथ्वी की जो समतल और सपाट सतह होती है उसे हम बोलते हैं पर्वत। अक्सर नदियों द्वारा लाई गई मिट्टी से बनते हैं। ठीक है, मैदान कैसे बनते हैं? अक्सर जो है हमारे मैदान द्वारा मिट्टी, जो किससे मिट्टी मिट्टी आ जाती है नदियों द्वारा। हम देखते हैं अगर हमारी कहीं नदी जा रही है तो उसके आसपास क्या बहुत सारी मिट्टी होगी, तो उससे क्या बन जाते हैं, मैदान बन जाते हैं। अब मैदान किस चीज के लिए उपयुक्त होते हैं? मैदान खेती के लिए अधिक उपयुक्त होते हैं, क्योंकि ये क्या होते हैं, उपजाऊ होते हैं, इसलिए इन पे खेती की जा सकती है। मैदान का प्रसिद्ध उदाहरण क्या है? गंगा ब्रह्मपुत्र का उत्तर भारत का पठार है। उदाहरण क्या देख रहे हैं हम? गंगा ब्रह्मपुत्र का उत्तर भारत का पठार जो है वह इसका बहुत अच्छा उदाहरण है। पठार समतल एवं सपाट सतह होती है। पठार क्या होती है, यहाँ पे ये प्रश्न बन रहा है, पठार क्या होती है? समतल एवं सपाट सतह होती है, लेकिन ये अक्सर आसपास के इलाकों से ऊँची होती है। होते तो ये क्या है, होते समतल और सपाट ही है, लेकिन आसपास की जगह से थोड़ी सी ऊपर उठी हुई, थोड़ी सी ऊँची होती है। तो स्टूडेंट्स एक बार हम पढ़ लेते हैं हमने क्या पढ़ा। हम धरती के बारे में पढ़ रहे थे, इसमें हमने सबसे पहले पढ़ा था महाद्वीप के बारे में। अब जो विशाल थल होते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं, उन्हें हम महाद्वीप बोलते हैं। महाद्वीप पृथ्वी पर सात होते हैं। ठीक है, उनके नाम जो है हम उन्हें पढ़ लेते हैं। एशिया है, अफ्रीका है, उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, उसके बाद यूरोप, अंटार्कटिका और ऑस्ट्रेलिया है। हमने ये यहाँ देखा था इस मानचित्र में। इसके बाद हम ये जानते हैं कि सबसे जो बड़ा है वो कौन सा है, सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया है और सबसे छोटा महाद्वीप हो गया हमारा ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट हम आ जाते हैं महासागर पे। हम बात कर रहे थे महासागर की। महासागर क्या होते हैं? विशाल जल भाग होते हैं। अब ये कितने हैं? ये पाँच हैं। हमने उनके नाम क्या देखे थे? प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर, आर्कटिक महासागर और अंटार्कटिक महासागर। हमने यहाँ क्या देखा था? सबसे बड़ा महासागर है हमारा प्रशांत महासागर, और दूसरा देखा था सबसे छोटा कौन सा है? सबसे छोटा वाला है आर्कटिक महासागर।
इसके बाद हम बात कर रहे थे पर्वत की। अब पर्वत कौन से होते हैं? जो ऊंचे ऊंचे हमें दिखते हैं, ऊंचे भाग, ठीक है, धरती के जो सबसे ऊंचे भाग है उन्हें हम पर्वत बोलते हैं और ये ऊंचे पर्वत जो होते हैं बर्फ से ढके होते हैं। इसके बाद हमने देखा था जो सबसे ऊंचा पर्वत है कौन सा है? पृथ्वी का, माउंट एवरेस्ट पृथ्वी का सबसे ऊंचा पर्वत है। हम ये तो हुई पर्वत की बात। अब जो छोटी छोटी जो होते हैं, छोटे छोटे जमीन से उठे हुए भाग, उन्हें हम बोलते हैं यहाँ पे पहाड़ियां। बड़े वाले हो गए पर्वत और छोटी वाली हो गई हमारी पहाड़ियां। नेक्स्ट हम आ रहे थे मैदान पे। मैदान क्या होते हैं इसके बारे में हम बात कर रहे थे। जैसा ना, जैसे कि हमें नाम से ही पता चलता है ये क्या होते हैं, पृथ्वी का समतल एवं सपाट जो भाग होता है, सतह होती है, उससे हम क्या बोलते हैं, उससे हम मैदान बोलते हैं। अक्सर नदियों द्वारा लाई गई जो मिट्टी होती है, अब नदियों के साथ जो मिट्टी आ जाती है उनके आसपास जमा हो जाती है, उसे हम मैदान बोलते हैं। मैदान होते तो सपाट जगह है, लेकिन वो आसपास के भाग से थोड़े से ऊपर उठे हुए होते हैं। अब फिर हमने जाना था किस चीज के लिए उपयुक्त है। मैदान जो है वह खेती के लिए उपयुक्त और होते हैं। क्यों? क्योंकि ये काफी ज्यादा क्या है, यह काफी ज्यादा उपजाऊ है। इसके बाद हमने देखा था मैदान का जो प्रसिद्ध उदाहरण है वो क्या है, जो गंगा और ब्रह्मपुत्र का उत्तर भारत का पठार है, उसे हम बहुत ही अच्छा क्या इसका उदाहरण मानते हैं। अब इसके बाद हमने देखा था पठार क्या होते हैं। पठार क्या होते हैं हमने ये जाना था स्टूडेंट्स, पठार वह समतल एवं सपाट सतह होती है जिस पर यह अक्सर आसपास के इलाकों से ऊंची उठी होती है। तो हमने मैदानों में पढ़ा था, एक तो मैदान के बारे में पढ़ लिया था हमने और फिर पठार के बारे में। हम एक बार इसको रिवाइज कर लेते हैं। मैदान जो होते हैं वो कैसे बने होते हैं, नदियों के साथ जो मिट्टी आ जाती है उनसे मैदान बने होते हैं जो खेती के लिए बहुत उपयुक्त होते हैं और क्योंकि यह बहुत ही उपजाऊ होते हैं। उसके बाद हमने देखा था किसके बारे में, पठार के बारे में। पठार के बारे में हम जान रहे थे पठार क्या होते हैं। पठार समतल एवं जो सपाट सतह होती है, लेकिन अक्सर आसपास से ऊंची उठी हुई होती है। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स हमारे प्रश्न क्या बन रहे हैं, प्रश्न यहाँ हमारा बन रहा है पहला तो मैदान क्यों, किसके लिए उपयुक्त होते हैं। तो हम ये देखेंगे मैदान खेती के लिए उपयुक्त होते हैं क्योंकि वह उपजाऊ होते हैं। इसके बाद हम ये देख रहे थे पठार क्या होते हैं, जिसका उत्तर हमें देना है कि यह सपाट और समतल जगह होती है, लेकिन सतह होती है, लेकिन आसपास से ऊपर उठी हुई होती है। इसके बाद पहाड़ पहाड़ और पर्वत क्या होते हैं, इनके बीच का अंतर हम बताएंगे। इसके बाद हम बताएंगे जो पांच महासागर है उनके नाम और सबसे बड़ा और छोटा महासागर जो है उसके नाम। इसके बाद हम बताएंगे कि ग्लोब क्या होता है। ग्लोब हमने देखा था कि जो धरती है उसका जो छोटा मानव द्वारा बनाया गया प्रतिरूप है उसे हम ग्लोब बोलते हैं। उसके बाद प्रश्न हमारा आएगा कि जो सात महाद्वीप है उनके नाम लिखिए, तो हम उनके ये नाम लिखेंगे और ये बताएंगे कि उसमें सबसे बड़ा या सबसे छोटा जो है वह कौन सा है।
ओके स्टूडेंट्स, तो ये तो हो गया हमारा क्या, हमारी पृथ्वी का पार्ट वन। इसके आगे हम करेंगे नेक्स्ट पार्ट में। तब तक के लिए आपको इसको रिवाइज करना है और जो क्वेश्चन हमने डिस्कस किए वो आपको अपनी नोटबुक्स में करने हैं। Okay students, that's all for today. Thank you and have a nice day.